नमस्कार, NEWS AAP TAK में आपका स्वागत है। मैं पूर्णिमा विश्वास। बढ़ते अपनी खबरों की ओर। तो चलते हैं congress party office की ओर, जहां पर हमारे samwadata ने Congress president Rangalal Halder से बात की। Rangalal Halder ने काफी मुद्दों पर अपनी राय रखी, जैसे कि badti huyi mehengayi, hamare dweepo की badti berozgari tatha modi sarkar की aalochnaye भी की। हमारे samwadata ने उनसे hamare dweepo में चल रही samasyaon के बारे में कुछ सवाल की, जैसे कि Bijli katauti की adhik samasyaye tatha LPG gas की kami के बारे में। चलिए इसी विषय में देखते हैं हमारे samwadata Rohit के साथ।
नमस्कार, NEWS AAP TAK में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ रोहित। इस वक्त हम हैं कांग्रेस भवन के यहाँ पर और हमारे साथ है कांग्रेस के president मिस्टर Rangalal Halder जी। और आज हम यहाँ पर आए हैं क्योंकि आप सभी को पता होगा कुछ दिनों से कांग्रेस महंगाई चौपाल के ऊपर कई जगह कुछ अनेक अनेक प्रोग्राम्स कर रहे हैं। तो उसी के विषय में हम इनसे आज जानेंगे कि चौपाई, अ, महंगाई चौपाल के ऊपर जो प्रोग्राम्स ये कर रहे हैं हर गली गली, तो उसके ऊपर हम इनसे जानते हैं कि आखिर क्यों और कब से ये लोग ये प्रोग्राम्स कर रहे हैं। सर, अ, ब-, बताइए सर।
NEWS AAP TAK को नमस्कार, सभी दर्शकों को नमस्कार। आपने जहाँ जैसा कहा है कि महंगाई चौपाल का जो प्रोग्राम है Andaman Nicobar आइलैंड में बहुत सारे जगह हमने किया है। फिलहाल तो मैं, मैं आपको ये कहता हूँ कि मैं नॉर्थ एंड मिडिल Andaman से महंगाई चौकल, चौपाल का ऊपर में जो प्रोग्राम करके आया है। आज ये महंगाई के ऊपर में, ये महंगाई चौपाल जो है केवल Andaman Nicobar आइलैंड में नहीं है, ये पूरा हिंदुस्तान के अंदर में हर जगह में हो रहा है। महंगाई चौपाल, महंगाई पर चर्चा, महंगाई पर हल्ला बोल, ये सारे जो प्रोग्राम है ये महंगाई और अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर में है। आपने सुना था 2014 में मोदी जी का एक नारा था, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। उन्होंने कहा था, जो मेरा बात सुन रहा है, जो भी मोदी भक्त ये सुन रहा है, मैं उनसे निवेदन है, जिन्होंने 2014 से पहले इतने बड़े बात कहा कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। अब मोदी सरकार 2014 से लगातार है यहाँ पे। अब ये मोदी सरकार है कहाँ में, कहाँ? आप जवाब दो। आज महंगाई में त्राहिमाम देश, आज पेट्रोल का भाव कहाँ में है, क्या हो रहा है देश का अंदर में? कांग्रेस जमाने में 2014 में अब 50 से 60 रुपया था, तब मोदी मोदी जी ने एक बात कहा, और अब मोदी जी ये 7 साल के अंदर में कांग्रेस 70 साल में 50 से 60 रुपया लेके आया, और आपने 7 साल में 100 के पार कर दिया। आज डीजल का भाव कहाँ में है? कांग्रेस जमाना जमाने में 40 से 50 रुपया होता था, आज मोदी जी का ये 7 साल के अंदर में आज 90 से 100 रुपया पहुंच गया। ये सोचने वाली बात है। जनता जनता जनार्दन से हर जगह में जाके ये मैं यही कहता हूं कि हम जागरूक करते हैं कि आप सोचिए, जो जुमलाबाजी सरकार है, जो जुमले हैं हमारे लोग, जैसे 15 लाख रुपया देने का वादा किया था, दिया क्या किसी को? किसी के अकाउंट में एक पैसा भी नहीं दिया, लेकिन कहा था जरूर काला धन खत्म हो जाएगा, काला धन को वापस लाएगा और सबके अकाउंट में 15-15 लाख रुपया देंगे। कहाँ पर है? यही मोदी जी ने कहा था हर साल 2 करोड़ युवा को नौकरी देगा, लेकिन कहाँ है आज नौकरी का परिस्थिति क्या है? 2 करोड़ तो छोड़िए, 2 जन का भी नौकरी पाना आज का समय में बहुत मुश्किल हो गया। आज 7-8 साल से कोई देश के अंदर में नौकरी नहीं है। सेंट्रल में आपका 10 करोड़, 10 लाख, 10 करोड़ नहीं, 10 लाख पोस्ट वैकेंट पोस्ट पड़ा है, मोदी जी उसको भी फिलअप नहीं कर रहा है। अंडमान निकोबार आइलैंड में 10,000 वैकेंट पोस्ट खाली पड़ा है। आज 6 महीने से हम लड़ते हैं अंडमान एडमिनिस्ट्रेशन में, 6 महीना से हमारे लड़ाई चलता, अभियान चलता है कि हमारे बेरोजगार बच्चों को जो है आप रोजगार दो। ये बहरा, ये गुंगा, ये जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है, मैं उनसे निवेदन किया है कि 6 महीना बाद जो है अब थोड़ा से लगा कि 576 पोस्ट का जो है निकाला है अभी, लेकिन इनमें इन इनमें से क्या होगा? हमारे बच्चे दस हज़ार से भी ज़्यादा, बीस तीस हज़ार बच्चे अभी तक अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोजगार है। हमारे दस हज़ार चाहता है, फिर भी तो कुछ होगा, हमारे बच्चों लोगों को कुछ भी होगा। हम चाहते हैं कि दस हज़ार ये वैकेंट पोस्ट जब तक फिलअप नहीं होगा, कांग्रेस ये आंदोलन जारी रखेगा, जारी रखेगा और हम लोग छोड़ेंगे नहीं। हमने एडमिनिस्ट्रेशन से ये भी अनुरोध किया है कि हमारे कोविड नाइन्टीन में हमारे द्वीप के बच्चे जो है, बहुत सारे बच्चे जो है उनकी उम्र पार हो चुका है, क्योंकि उन्होंने इस, इस समयकालीन में कोई भी नौकरी का कोई भी एडवर्टाइजमेंट नहीं हुआ। आज ये तीन साल हमारे बच्चों का क्या कसूर है इसमें? एडमिनिस्ट्रेशन नहीं निकाला, एडमिनिस्ट्रेशन दस हजार वैकेंट पोस्ट लेके बैठा है, तो हमारे बच्चों को क्या गलती है इसमें? इसलिए एडमिनिस्ट्रेशन से हमारी ये दरखास्त है कि हमारे बच्चों को जो है जल्दी से जल्दी तीन साल का जो है, हम पाँच साल डिमांड किए हैं कि पाँच साल हमारा बच्चों का एज रिलैक्सेशन दो, ताकि हमारे हर बच्चे जो है कम से कम पार्टिसिपेट तो करे, नहीं तो ज़िंदगी भर वो अपने दिल में अपने मन में कोसते रहेगा कि हम पढ़ाई लिखाई करके करने के बाद में भी हम एक बार इंटरव्यू दे नहीं सका। तो उनका है, लेकिन हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो है, हमारे बच्चे जो कैसे किसी हालत से भी इंटरव्यू में बैठ सके, इसलिए पाँच साल का जो है रिलैक्सेशन मैंने चाहा है। दूसरी बात, हमारे इस ANDAMAN के बच्चों के लिए मेरा यही एक ही मांग है एडमिनिस्ट्रेशन से। एडमिनिस्ट्रेशन सुन नहीं रहा है, ये बहरा एडमिनिस्ट्रेशन है, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे बच्चों को कि किसी हालत से भी हमारे बच्चे जो है ANDAMAN के बच्चों को ये दस हज़ार जो वैकेंट पोस्ट है, ये पोस्ट जो है हमारा ANDAMAN के बच्चे को हो। हम बाहरी बच्चे के लिए हम राजी नहीं है, क्योंकि हमारे ANDAMAN के बच्चे बाहर जाएंगे तो कोई भी स्टेट में जाएंगे तो उसको ये मौका नहीं मिलेगा। वो स्टेट वाले कहेंगे आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेके आइए। अब डोमिसाइल सर्टिफिकेट कहाँ से लेके आएंगे हमारे बच्चे, क्योंकि वहाँ पर वो जन्म नहीं लिया है। लेकिन हम इतने जल्दी से हम ऑनलाइन में हमारे बाहरी बच्चे को हम क्यों देंगे? इसलिए दरखास्त है, ये इसको लेके आंदोलन जारी रहेगा। मैं एडमिनिस्ट्रेशन का ऑफिसर से, एडमिनिस्ट्रेटर से मेरा ये निवेदन है कि आप लोग ऐसा काम मत करिए, हमारे बच्चों को भविष्य को आप बर्बाद मत कीजिए कि हमारे बच्चे कोई भी बच्चे हो ANDAMAN निकोबार में जन्म लिया बच्चे को आप नौकरी दीजिए, अब बाहरी बच्चों को आप मत दीजिए, क्योंकि ये छोटा एक जगह है। इस छोटा जगह में आप पूरे हिंदुस्तान के वहाँ में बच्चे अगर यहाँ में अप्लाई करेंगे, क्योंकि हम, हमको मालूम है कि हमारे बच्चे मेनलैंड के बच्चे से कॉम्पीट नहीं कर सकता है, किसी हालत से भी नहीं कर सकता है। हमारे मेनलैंड के बच्चे जो है वो, वो जीतेंगे। लेकिन इसीलिए हमारा अनुरोध है कि आप ये हमारे ANDAMAN को बच्चों को जो है नौकरी दीजिए, केवल सिर्फ, सिर्फ एंड सिर्फ जो है हमारे ANDAMAN को बच्चों को आप नौकरी दीजिए। ये है अनएम्प्लॉयमेंट का बात। रहा बात, मोदी जी कहा था, देखिए ऐसा एक जुमला प्राइम मिनिस्टर देश को मिला है जो हो, जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। उन्होंने ऐसा कहा था 2019 में कि चप्पल पहनने वाला भी, चप्पल जो पहनते हैं जो गरीब आदमी है, वो गरीब आदमी भी आपको हवाई जहाज में चलेगा, हवाई जहाज में जाएगा। ANDAMAN का लिए हो, देश के बाकी स्टेट के लिए हो, ये चप्पल पहनने वाला अब हवाई जहाज में जाएगा। आज देश का अंदर में देश का हवाई जहाज है, एक इंडियन एयरलाइंस था, उसको भी मोदी जी बेच दिया है, वो भी आज टाटा कंपनी का पास में बेच दिया। हमारा देशवासी, देशवासी चप्पल पहनने वाला गरीब आदमी आप जाएगा कहां? मोदी जी से पूछिए कि मोदी जी हम लोग तो जाने के लिए तैयार है, लेकिन जाएंगे किसमें? ये संभव है? लेकिन मोदी जी ने कहा था, उनका एक एक बात सब जुमला है, एक एक बात उनका सब जुमला है। वो जो कहता है वो, वो करते नहीं है, उसका उल्टा ही करते हैं। चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज में जाएगा, लेकिन हवाई जहाज नहीं आया, वो बिक्री कर दिया। लेकिन अपना हवाई जहाज देश विदेश जाने के लिए साढ़े आठ हजार करोड़ से खरीदा वाला अपने लिए, अपने लिए, सिर्फ अपने लिए साढ़े आठ हजार करोड़ से हवाई जहाज खरीदा है उन्होंने, और वो जा रहा है। लेकिन ये बात पूछिए, किसी से भी पूछिए, आप आरटीआई का माध्यम से पूछिए, ये सच्चाई है कि नहीं है। अंधभक्त कहते हैं गरीब का मसीहा है, अंधभक्त कहते हैं गरीब का मसीहा है। हिंदुस्तान के एकमात्र एम-, एकमात्र प्राइम मिनिस्टर जो है गरीब को सुनता है, गरीब के लिए जन्म हुआ है, वो झोला छाप है।
वो कहते हैं हम मैं झोला लेके आया हूं, झोला लेके चल दूंगा, लेकिन आप कह दो झोला छाप अगर प्राइम मिनिस्टर होगा, झोला छाप अगर नेता होगा, उनका साढ़े आठ हजार करोड़ का अपना हवाई जहाज होगा। ये सही है? ये सही है? लग्जरी कार बारह करोड़ का होगा, ये झोला छाप प्राइम मिनिस्टर का है। मैं गलत कह रहा हूं? मैं गलत नहीं कह रहा हूं। आप पूछिए किसी से भी, आप जानकारी लीजिए। बारह करोड़ का लग्जरी कार उनके, उनके लिए है। ये कोई झोला छाप प्राइम मिनिस्टर का है? ये गरीब का मसीहे का है। पहनने में दस लाख सूट है। मैं गलत बताता हूं क्या? पहनने में दस लाख का सूट, चश्मा कितना है उसका? 1.5 लाख का चश्मा है। पेन का रेट क्या है? एक लाख तीस हजार रुपया का पेन है। खाता क्या है? विदेश का मशरूम खाता है, देश का नहीं है, विदेश से। तो ये गरीब, ये गरीब लोगों का सिम्टम है, ये गरीब का मसीहा है। हमारे देशवासी, हमारे देशवासी से हमारा कहना है, हमारा निवेदन है, अभी भी समय है, अभी भी समय है, आप समझो, आपको समझना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप नहीं समझोगे तो देश का हाल जो है, अब पड़ोसी देश आपने देखा है कि श्रीलंका का तरह परिस्थिति हो जाएगा। आप क्यों नहीं समझते? मैं आपसे मैं पूछना चाहता हूं देशवासी से, आप कब तक ऐसा रहोगे? आप क्यों नहीं समझते? आप देश, देश के अंदर में बेरोजगार को दूर करने के लिए एक कॉन्टैक्ट में कोई कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट बेसिस कर रहा है हमारा देश का जो है नौजवान को। अग्नि, अग्निपथ स्कीम लेके आया है इन्होंने। ये कोई प्राइम मिनिस्टर का सोच है चार साल का नौकरी देश को बर्बाद कर देगा। चार साल का नौकरी क्या है? हमारा देश का युवाओं का परिस्थिति क्या है? ये क्या चार साल के लिए नौकरी करेंगे, देश सेवा करेंगे? जिसका सपना जन्म जन्म तक है देश को सेवा के लिए, आज वो, वो युवा क्या करेंगे? चार साल के लिए अग्निपथ स्कीम लेके आए एक ठेके का। मैं ये कहता हूं, ये अग्निपथ स्कीम में कोई भी युवा ना जाए, कोई भी यूथ ना जाए, क्योंकि चार साल में क्या होगा? आपको समझ में स-, समझते समझते आपको चार साल तो क्या है, आपको पांच साल दस साल लगता है। आप चार साल में क्या करोगे?
तो ये चीज आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप समझें ये बात को, जो इतने बड़े जुमले इस देश का सामने रखा है, कहाँ है वो काला धन? देशवासी से पूछा था, मुझे सौ दिन दे दो, मैं काला धन लाऊँगा। सौ दिन, अब कितने दिन हो चुके हैं, कितने दिन हो चुके हैं? आज तो सात साल पार होकर आठ साल बीतने वाला है, काला धन अब भी नहीं आया और ना, ना आएगा। कहाँ है ललित मोदी, कहाँ इनके दोस्त? कोई वापस नहीं आएगा। सारे काला धन सब जो है वाइट हो चुका है, अब देश के पास में कोई काला धन नहीं आएगा। मैं विनम्र निवेदन हमारे देशवासी से, हमारे अंडमान वासी से, आप इस अंधेरे में मत रहिए, आप जागिए। इसको जागने के लिए ये महँगाई चौपाल हर अंडमान के कोने-कोने में हमने पॉम्पलेट छापा है। हर पॉम्पलेट का जरिया जो है हम हर जगह में हम भेजते हैं। हम छोटे-छोटे जो है मीटिंग करते हैं, चौराहा के पास में हर जगह में हम ये मीटिंग करते हैं और हम मीटिंग करते करते जाएँगे और आपको जागरूक करते जाएँगे। यही, यही आशा है आप सभी से कि आप जागे और जागने के बाद कांग्रेस को सपोर्ट करें, कांग्रेस को हाथ को मजबूत करें, ताकि इस देश को एकमात्र पार्टी है जो कांग्रेस पार्टी, वही संभाल सकते हैं, इस देश को गरीब दिन दुखी को लेके चल सकते हैं, वो एकमात्र पार्टी वही कांग्रेस पार्टी है। तो आप सभी से मेरा पुनः और एक बार निवेदन करते हुए कि आप, आप कांग्रेस पार्टी समय समय पर आपको जागरूकता करेंगे और साथ ही साथ हमारे जो मैडम सोनिया जी को हाथ को आप मजबूत करें, हमारे राहुल जी का हाथ को मजबूत करें, हमारे कांग्रेस पार्टी का हाथ को आप मजबूत करें, अंडमान निकोबार द्वीप को आप मजबूत करें। यही आशाओं के साथ अपना जो है जो भी हमने कहा है वो आप पढ़ पढ़िए और हमारा साथ दीजिए। नमस्कार।
सर, आपने जो भी कहा तो उस उन सबको लेकर मैं आपसे भी कुछ प्रश्न करूँगा। जैसे सर आपने कहा दस हज़ार वेकेंट पोस्ट यहाँ पर खाली है, तो अभी कुछ फाइव हंड्रेड कुछ पोस्ट निकले, फाइव हंड्रेड समथिंग कुछ पोस्ट निकले, तो इसमें जो पोस्ट है ये ऑनलाइन फिलिंग का है, तो ऑनलाइन फिलिंग में तो जो बाहर के स्टेट के भी लोग हैं वो वो भी भरते हैं, और इसके लिए आप क्या कदम उठाएंगे कि सिर्फ Andaman के लिए जो जो यहाँ पर जो पोस्ट निकले सिर्फ Andaman निकोबार के लोग ही इसमें भर भर सके, इसके लिए आप क्या कदम उठाएंगे? और अभी जो पोस्ट जो निकला है इसमें अलग से एक कुछ लाइन्स है आप देखे होंगे, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा है क्रीमी लेयर, तो इसके बारे में भी दो शब्द आप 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 आप, आप अपने मुंह से बताइए।
देखिए, जो अभी अभी जो Andaman निकोबार आइलैंड में जो भी पोस्ट निकला है, मैंने इसलिए साथ ही साथ जो है सीएस साहब से मिलने के लिए मैं चिट्ठी भेजा है कि मैं Andaman एडमिनिस्ट्रेटर उनसे भी मिलने के लिए जो है चिट्ठी भेजा है। जल्दी से ये भी हम आग्रह किया है एडमिनिस्ट्रेशन से कि जो भी ऑनलाइन में हमारे बच्चे जो है मेनलैंड से भर रहा है, उन बच्चों को जो है आप उसको बंद करें, ताकि अगर दस हज़ार वैकेंट पोस्ट, अगर इतना दस हज़ार वैकेंट पोस्ट ये Andaman के लिए होगा, कुछ तो कुछ में हमारे बच्चों को भलाई होगा। अगर इसमें अगर मेनलैंड को बच्चों को आप अगर भरने का अगर अनुमति मिलेगा तो हमारा बच्चा जो है कोई भी नौकरी यहाँ पे नहीं मिलेगा, हमारे बच्चों को कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए हम कहते हैं कि अगर आप ये नहीं कर सकता है तो आप इस पोस्ट को आप बंद रखिए, आप मत कराइए, क्योंकि अगर आपको लेट होता है, आपको अगर कुछ करने के लिए अगर लेट होता है, फिर भी मैं मान लेता हूँ कि अगर और भी एक साल लग जाए, बंद हो जाए, कोई बात नहीं है, लेकिन हमारा Andaman का बच्चों को मिलना चाहिए। तो कहीं से हमारा खबर आता है कि ऑनलाइन में अभी भी चल रहा है, ऑनलाइन में सारे एक हज़ार बच्चे जो है वहाँ मेनलैंड का बच्चे जो है वहाँ से एप्लीकेशन आया है। तो हमारा Andaman एडमिनिस्ट्रेशन से निवेदन है कि प्लीज़ आप इसको जो है आप बंद करें, ताकि हमारा जो बच्चे हैं वो बच्चे को कम से कम मौका मिले, क्योंकि अभी ये दस हज़ार वैकेंट पोस्ट को अगर अभी फिलअप हो जाएगा, उसके बाद हमारे बच्चों को और पाँच दस साल लगेगा कि हमारे बच्चों को फिर आने के लिए, तो मेरे बच्चे जो है बहुत ख़त्म हो जाएगा, हमारा Andaman निकोबार में कोई भी जॉब नहीं रहेगा। अगर ये मेनलैंड का बच्चों को अगर कुछ अगर आप इसमें प्रोत्साहित करता है और उसको मौका देता है, तो हमारे हमारे Andaman का बच्चों जो है वो कभी कभी भी इसमें लाभ नहीं मिलेगा, उसमें हमारा बच्चा का जो है पूरा नुकसान होगा। अभिभावक जो इतने पैसा खर्चा करके इतने इतने दिन अपेक्षा के बाद जो मौका आया, ये मौका मौका में वंचित हो जाएंगे। सारे लोग जो है Andaman निकोबार के निवासी जो है बहुत दुखी होंगे और उनका बच्चों का जब भविष्य जो है अंधेरा में रहेगा। तो इसलिए हमारा और हम यही कहने चाहता है एडमिनिस्ट्रेशन से कि आप ऐसा काम ना करें, जो भी है आप लोग हमारा जो आह्वान में जो है वो आप सपोर्ट करें, आप सोच के देखिए Andaman जाएगा कहाँ। Andaman ऐसा दूर दराज मेनलैंड से है, हमारा जाने का और कोई जगह में नहीं है, हमारा जाने का और कोई जगह नहीं है। हमारे बच्चों को जो है भविष्य इसी के ऊपर में टिका हुआ है, ना कोई इंडस्ट्री है ना कुछ है यहाँ पे, कोई प्राइवेट सेक्टर है नहीं। हमारा एकमात्र साधन है गवर्नमेंट सर्विस। अगर ये गवर्नमेंट सर्विस, सर्विस में मेनलैंड का बच्चे जो है भागीदारी ले लेंगे तो हमारे बच्चे जो है बहुत ही बोलने से बहुत ही क्षति होगा, इससे कोई बोलने से बात नहीं है। बहुत ही ये दर्दनाक चीज़ होगा और क्षति होगा, ताकि हमारे बच्चों का ऐसा होना नहीं चाहिए। हमारा ये निवेदन है एडमिनिस्ट्रेशन से, ऐसा काम आप ना करें।
सर, तो अब हम आपसे दो ऐसे सवाल पूछेंगे जो हमारे यहाँ पर इसे लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशानी है। पहला है एलपीजी गैस और दूसरा, जैसा अब अब हम आपके ऑफिस में बैठे हैं, हम जब से यहाँ पर आपका इंटरव्यू ले रहे हैं यहाँ पर करंट नहीं है। इसका मुद्दा घड़ी घड़ी पावर कट्स हो रहा है, बट बिल तो वही आ रहा है जो करंट रहते हुए भी जो हम लोग बिल पे करते थे वही अमाउंट सेम अमाउंट आ रहा है, बट पावर कट्स इतने घड़ी घड़ी क्यों हो रहे हैं? आप लोगों ने कई बार धरना प्रदर्शन किया और एक बार आप लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी ऑफिस के सामने आप लोग जाकर धरना प्रदर्शन करे, then ऐसी मैम से भी मिले थे वहाँ पर, उसके बावजूद भी इसका कुछ अभी तक इंतज़ाम कुछ क्यों नहीं हुआ, इसके बारे में बताइए। और एलपीजी गैस, हमारे आइलैंडर्स को एलपीजी गैस अभी करीबन चार पाँच महीने से नहीं मिल रही है, लोग परेशान हैं और लोग जब गोडाउन जाते हैं तो लोगों को वहाँ बहुत देर खड़ा होना पड़ता है। जो बुरशाबाद के जो गोडाउन है, लोगों को बहुत वहाँ इंतज़ार करने के बावजूद उन्हें ये कहा जाता है कि वहाँ से उन्हें नहीं मिलेगा। इसके बारे में भी कुछ बताइए सर, क्योंकि ये दो मुद्दा अभी के समय पर बहुत ही बड़ा मुद्दा है।
देखिए, अभी आप जैसा कहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का बात कहा, हमने छः महीने के अंदर में बहुत सारे जो है इसके लिए जुद्दोजहद किया, हमने बहुत सारा स्ट्राइक, धरना ये सब किया है। करने के बाद जब मैडम थी एससी इलेक्ट्रिसिटी, तब उनके पास में गए थे तो उन्होंने कहा था कि पाँच मेगावाट का एक मशीन जो है एक महीना का अंदर में आने वाले हैं।
सर वो हम आपसे, हमने वो न्यूज़ भी कवर की थी और हम आपको ये बता दें कि वो न्यूज़ कवर करके ही कम से कम चार पाँच महीना हो रहा है अभी, और वो एक महीना जो मैम ने कहा था कि एक महीने के अंदर वो चीज़ सॉल्व हो जाएगा, वो चीज़ अभी तक सॉल्व क्यों नहीं हुआ? इससे उन लोगों का परेशानियों से हमारे द्वीपवासी क्यों भुगते? क्योंकि इससे हम आपको ये बता दें, पा, पावर कट के नुकसान से कई लोगों का होम अप्लायंसेस और जितने भी मतलब घर के सामान हैं सब उनसे ख़राब हो जाता है, क्योंकि हाई वोल्टेज लो वोल्टेज इसके कारण उन लोगों को, और इसका भुगतान आखिर कर, इसका करेगा कौन?
एक्चुअली क्या है, पहले ही हमने कहा कि इस अंडमान निकोबार आइलैंड में एक गूंगा बहरा एडमिनिस्ट्रेशन, जो मोदी एडमिनिस्ट्रेशन है, ये गूंगा बहरा है, ये जनता का आवाज़ को सुनता नहीं है। ये पहले ही कहा, क्योंकि पहले आपने देखा था कि जितना भी हमारा आज का यहाँ पे हम जिसको राजा कहते हैं, जो हमारे माई बाप है इस अंडमान निकोबार आइलैंड के, हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं। अब लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब भी तीन साल से कोई पब्लिक का जो हर मंगलवार को जो विजिट होता था, वो पब्लिक का विजिट नहीं ले रहा है। अब राजा ही ऐसा मुकर के बैठा है प्रजा से, तो हम उसमें जाएंगे तो जाएंगे कहाँ?
सर वो पब, पब्लिक से नहीं मिल रहा है, बट जैसे आप जैसे लीडर्स से वो इंटरेक्ट कर कर रहे हैं, वो आप आप लोगों से मिल रहे हैं वो।
मैं यही तो कहने चाहता हूं आपसे, जब पब्लिक से नहीं मिलता है तो नेता से कहाँ मिलेगा? नेता कई बार चिट्ठी दिया है, लेकिन राजा महोदय जो है वो मिलने का राजी नहीं है। तो मुझे मालूम नहीं है क्या है, लेकिन वो नहीं मिल रहा है। तो अगर ये पब्लिकली जी, ये इतना बड़ा जो दर्द है लोगों का इस फील्ड में, आज इलेक्ट्रिसिटी का जो आप बात कर रहा है, आज आप गैस का जो बात कर रहा है, अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहेगा तो हमारा बोलने से पूरा हर day to day day to day life का क्या होगा? आपने सही कहा, लेकिन ये हमारा राजा महाशय को तो समझना कि आज द्वीपों के अंदर में पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ था, इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिसिटी के बारे में ऐसा तो कोई कहा नहीं गया था, लेकिन आज क्यों है? आज परेशान है लोग। आज वो मेगावाट मशीन क्या आता है नहीं आता उसका कोई ये नहीं है, पता नहीं है। एक ऑफिसर एक झूठ बोलता है कि हमको आने वाला है पाँच मेगावाट आठ मेगावाट मशीन आने वाला है, एक महीना में आ जाएगा, एक महीना में इस प्रॉब्लम को सेटल हो जाएगा। कहाँ है वो ऑफिसर? ट्रांसफ़र हो जाता, फिर दूसरा ऑफिसर आ जाता, वो सीएस बता के चले जाता, दूसरा सीएस आ जाता। तो इस तरह एडमिनिस्ट्रेशन कभी चलने वाला है? इसलिए आप देखो बहुत तकलीफ होगा अंडमान के लिए, क्योंकि ऐसा अगर एडमिनिस्ट्रेटर होगा जो पब्लिक से नहीं मिलता है, कोई नेता से नहीं मिलता है, पब्लिक का बारे में जानकारी नहीं लेता है, तो कहाँ जाएंगे जनता, क्या करेंगे? त्राही में त्राहिमाम है जनता। इसलिए इलेक्ट्रिसिटी को ऊपर में हम बता के इतना धरना दे के इतना सारा कुछ आवाज़ उठाने का बाद में भी आज हम लोग कोई सुलह नहीं हुआ, कोई हमारा बेनिफिट नहीं हुआ। लेकिन हम चाहते हैं ये एडमिनिस्ट्रेशन को कि एडमिनिस्ट्रेशन अगर ये सोचता है कि कांग्रेस को दबा के रखेगा और ये प्रोग्राम नहीं करेगा, ये गलत है। इसके लिए <coughs> हमारे आने वाले समय में हम लोग बहुत बड़ा एजिटेशन करने जा रहा है जो इलेक्ट्रिसिटी के संपर्क के संबंध में, कि उस समय में एडमिनिस्ट्रेशन ने नहीं कहना कि भाई आप ये ये कर दीजिए, भाई आप वो कर दीजिए, भाई आपको परमिशन नहीं, परमिशन दो नहीं दो, लेकिन आने वाला समय में हम लोग ज़रूर इसका ऊपर में आवाज़ उठाएँगे और जब तक ये पूरा नहीं होगा तब तक हम लोग फील्ड में रहेंगे।
सर, अब आपसे हम एलपीजी गैस के बारे में बात करेंगे, क्योंकि देखिए सीसीएस के जो सेक्रेटरी है वो चुनाव हुआ था तो कांग्रेस के ही एक प्रतिनिधि उसमें है, तो इसके बारे में भी आप कुछ बताइए सर, क्योंकि इस अभी जो एलपीजी गैस का जो प्रॉब्लम है ये बहुत ही बड़ा है सर, इसके बारे में भी आप कुछ बताइए, क्योंकि ये हमारे जितने व्यूअर्स हैं, हमारे द्वीपवासियों ने हमसे ये कहा ये सवाल आपसे पूछने के लिए, क्योंकि हर किसी को इसके कारण परेशानियाँ झेलनी पड़ती है। लोगों के घर में सिलेंडर नहीं है, लोगों का ये कहना है कि सिलेंडर ब्लैक में सेल हो रहा है, इसके बारे में भी आप कुछ बताइए सर।
देखिए, कांग्रेस का ज़रूर तो इसमें आप ये ये कोई ये नहीं बात नहीं है कि कांग्रेस का सपोर्ट से जो है, कांग्रेस एक सपोर्ट किया ग्रुप को, बीजेपी एक सपोर्ट किया, दूसरा सपोर्ट किया, इंडिपेंडेंट था, लेकिन उसमें कांग्रेस जिसको सपोर्ट किया वही आया है और वो जीता है। सीसीएस ऐसा एक संस्था है जिसमें हम लोग सपोर्ट में हो सकता है, लेकिन इसमें अभी अंदरूनी अंदरूनी का जो बात है, इसके पहले जो बीजेपी का हाथ में थे, एक सीसीएस को खोखला कर चुका है, एकदम खोखला कर चुका है। इसमें खाली देखने में ही सीसीएस है, लेकिन उसके अंदर में कुछ नहीं है। फिर भी हमारे लोग जब गए वहाँ पे उसको भरपाई कर रहा है। आज आपको मालूम होगा कि एक ट्रक ऐसा परिस्थिति सीसीएस का अंदर में हुआ है, अभी जितना यहाँ से आप पैसा नहीं देने से तो कुछ काम नहीं बनेगा, आप कोई जगह में गैस को भरपाई करेगा तो उसका पेमेंट आने का बाद जो है उसको जो है उसको गैस मिलता है। तो ये चीज़ के लिए जो है हमारे सीसीएस के अंदर में पहले से ही सीसीएस वीक था और अब भी हमारा इसमें ये थोड़ा टाइम लगेगा भरपाई करने के लिए। उसके बाद अब देखो कि ज़रूर आपका ये, ये जो मांग है, आपका जो ये कहना है, जितने भी हम कहते हैं कि भाई ये C C S C C S जो है सप्लाई नहीं हो रहा है, कुछ दिन के बाद में जो है ये सारा सब ठीक हो जाएगा।
सर, करीबन चार महीनों से लोगों को एलपीजी गैस सिलेंडर जो है वो नहीं मिल रही है, लोग इससे परेशान हैं, इसीलिए हम आपसे ये बात पूछ रहे हैं, क्योंकि लोगों का ये कहना है कि सिलेंडर ख़त्म हो जाता है, लोगों का एरिया तक जहाँ पर वो रहते हैं वहाँ तक गाड़ी नहीं पहुँचती है। और इवन ये बात हमने सीसीएस वालों से भी पूछी थी, जो वहाँ के जो गो, गोडाउन के इंचार्ज है, तो उनका भी ये कहना है कि वो लोग भी इसमें मतलब फुलफ़िल नहीं कर पा रहे हैं पब्लिक के डिमांड्स, तो इसके इसके बारे में भी कुछ बताइए आप।
बाबा, मैंने एक ही बात बोला इसके पहले ये जितने भी आज प्रॉब्लम किए हैं ना, आज जो प्रॉब्लम हो रहा है गैस का बारे में, पहले से तो सीसीएस को खोखला कर दिया है। हमारे बीजेपी वाले बंधु लोग लोग जो पहले थे, इसके बाद तो कांग्रेस के पास आए, ये जितने भी वो किए वो सारा खोखला करके ही रखा है, इसलिए उस लोग छोड़ के चले गए। लेकिन इससे वही हमारा यही कहना है कि भाई अभी हमारा पास में इसको भरपाई करना बोलने से आपको समय लगेगा, चाहे कोई भी संस्था होने दो, कि ये संस्था को ऐसा बर्बाद किया है बीजेपी वाले कि जहाँ पे वो खड़ा होना ही मुश्किल है, लेकिन पर भी हम चला रहा है, कुछ दिनों के अंदर में ये सारा जो है धीरे धीरे आपको सेटल हो जाएगा। इसलिए थोड़ा से आप लोग रुकिए, थोड़ा से आप समय दीजिए, क्योंकि हमारे लोग जो है डे एंड नाइट काम कर रहा है, इसीलिए कि, कि वहाँ पे एक ऐसा हो गया, कोई बाकी में कोई आपको कोई चीज़ उधारा में नहीं देता है गैस वाले, इसलिए पैसा जब भी जमा होता पैसा लेके जाके उसको लाना पड़ता है। इसलिए आपका कोई दिन कोई भी समय में अगर पंद्रह दिन अगर डिले हो गया, एक हफ्ता डिले हो गया, तो यहाँ में आपको जो था जो है आपको एक महीना डेढ़ महीना डिले हो जाता है। तो ये एक सिस्टम है, इसलिए आप सभी से मेरा निवेदन है थोड़ा सा धीरज रखिए, सीसीएस आपको अच्छा बेहतर आपको गैस सप्लाई करेगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद Rangalal जी। तो जैसा हम आपको बता दें कि महंगाई चौपाल के के बारे में अब हम बात कर रहे थे Rangalal Halder जी से, तो इन्होंने हमें कई सारे बातें बताई महंगाई के महंगाई के ऊपर और हमारे andaman निकोबार में जितने भी प्रॉब्लम्स हो रही है महंगाई को लेकर, हमारे सारे प्रश्न का इन्होंने जवाब दिया। तो हम आशा करते हैं कि इसी तरह हम डे टू डे आप लोगों को अपडेट रखें, NEWS AAPTAK के साथ आप इसी तरह बने रहे और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसी के साथ ही मैं रोहित कैमरामैन के साथ NEWS AAPTAK, धन्यवाद।
andaman से जुड़ी सभी छोटी बड़ी खबरें देखने के लिए हमारे अपने NEWS AAPTAK यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। हमारा अपना NEWS AAPTAK, अब सच देखेगा andaman।